कि अब जाहिंद आप सभी का स्वागत है इस सेशन में करेंट चाचा के कुछ दिनों से लगे हुए हैं उन चीज़ों को भूनने की जो यूपीसी में वाकई में करेंट अफेर्स से बहुत बढ़ा संब्द रख सकती है और जहां पर आप करेंट अफेर्स को थीमाटिक बज में आएगा कि यह भी तो स्टाटिक चल रहा है क्योंकि इसका नेक्स स्टाटिक के साथ बहुत गहरा रहता है और प्रेडिक्शन का रेट जो हम करते हैं एक्जामिनेशन में आने का वो लगभग यहां से डिपेंट हो जाता है तो पेपर तो वाकई में बहुत बढ़ और चालू करते हैं आज का session with a very positive thinking कहा जाता है कि ना कंचित शाश्वतम कुछ भी पर्मानेंट नहीं है सब transient चीज़ें जो चल रही है आज जो था वो कल नहीं होगा तो कल आने वाला है वो हो सकता पहले कभी ना हुआ हो तो ना कंचित शाश्वतम कोई विची शाश्वत नहीं है कोई विची इस पर्मानेंट नहीं है दुनिया में वैसे ही हमारे current affairs है और वैसे ही का examination है वैसे ह लोग रजाई से निकल जाए बात हो चुका है session का ताकि वह लोग फिर बाद में परिशान ना हो इससराइब देखता हूं वह वागत आप लोगों का आवाज पहुंच रही है आपको बढ़ी बॉर्नेंग बॉर्ण वर्रेवां जय जय ऐन जय हैं गुद मिद्धी जी सन्युक्ता जी प्रभात जी नाजू जी गुद मोर्नेंग एव्रीवांण तो by this time we have developed certain themes और यह themes आपके pages में बन चुकी होंगी इन themes को अपने अपने respective GS paper के folders में रखियेगा end of the month we will try to have some sort of recollection हम लोग फिर से मिलेंगे बढ़िया से और कोशिश करेंगे सारे लोग अपने अपने folders पे ध्यान देंगे तो यह 22 अभी तक आज को लेके 22 theme हो जाएंगी अब लगवक चीज़े repeat होने लगेंगी एक दो हफता और रुकिएगा आप खुद पता चल जागा कि चीज़े कैसे repeat होती है current affairs को अगर event wise याद रखेंगे तो मुश्किल हो जाएगा अगर thematically चलेंगे हमारे साथ तो आपको लगेगा कि बिल्कुल यह चीज़े तो मैंने देख रखी थी मुझे इसका कड़ी जोड़ने में कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी very good morning जतन जी very good morning अकांचा जी आए स्वागत है चलते हैं आज के पहले theme पे लगभग सारे ही पेपर का जो आच पहला पेपर का या पहला पेज होगा उसका जो पहला theme है वो यही होने वाला है कि पाकिस्तान प्राइम मिनिस्टर मूर्स स्थीरियस और सीन्सियर टॉक्स विद और हॉनरेबल प्राइम मिनिस्टर मोदी पाकिस्टान पाकिस्टान को पहले बंद हो चुका था और मुश्किल है अब पाकिस्टान फॉर्स एंड इस परहाट नॉन एक्जिस्टेंट की यूपेसी इसको पूछे पर प्राब्लम यहां पर यह है कि चुकि अब हम लोग इसको इंडिया पाकिस्तान की कोई बात अब जैसे आज इंडिया पाकिस्तान नाइन्टीन थीम है यह आड हो गया हमारा आज का यह पाकिस्टान बोलेंगे तो हमारे पास थीम में बहुत चीज़ें आएंगी लिखने को यहां पर ज्यादा तवज्ज्जों ना देते हुए इंडिया नेबर्षूट की बात परंतु नेपाल भूटान मयानमर यह सब खुद में बड़े-बड़े थीम्स हैं इसलिए हम नेबर हुट का एक थीम नहीं बना रहे हैं पर आपके दिमाद में क्या होना चाहिए जब भी इंडिया आपने तुरंद इमीजिएट नेबर हुट वाले से जब भी बात करेगा ज सब आपके नेबर हुट वाले पार्ट में आएंगे और जब ने हमने चालू किया है इंडिया नेबर हुट और पाकिस्तान की अगर बात आ रही है समझेगा इंडिया नेबर हुट फर्स पॉलिसी सबको याद आ जाती है नेबर हुट फर्स पॉलिसी भारत की क्या है यह मे करेंग नहीं 19 यह रहा होगा तो हम लोग लग last इंडस्टीज पर इस तौप इंडस्टीज वाला पार्ट पे कि एक बढ़ चेक करेंगा तो आई रिमेंबर और नाइनटीन वाला हब्स नहीं किया था एक बड़ चेक करिएगा हो सकता है नम्बरिंग में गलत हुआ होगा एक बड़ चेक कर लिजेगा एवरीवान आई फील वी स्टॉप्ड इंडस्ट्री वाला पार्ट अगर कुछ और है तो इसको लोग टैली कर लेंगे आप नंबर अभी देख लिजगा हम टैली कर लेते हैं इंडिया पाकिस्तान एक थीम जाएगी यह ज़रूर देखना है वरी गुड मौनिंग नियामा जी ठीक है तो वेनेवर वी टॉक अबाउट वाला पार्ट वी विल सी तो जब भी मेंस का अंसर लिखना है या कुछ भी लिखना है नेवर हुट की बाद तो याद लखेगा इंडिया के पास नेवर हुट फॉस्ट पॉलिसी है क्या है इस पॉलिसी के तहर्ट वी अर इसका मतलब सर्फ यह होता है कि हम लोग इट सीकूरिटी प्रोवाइडर है इस हम पॉनुत नेट सीकूरिटी प्रोवाइडर हैं और नेट सीकूरिटे प्रोवाइडर फी λ台 पिरीज मांenser 2 विघिव 2 2 2 त 20th yesterday 20th वाला part very good morning very good morning एक काम करते हैं थोड़ा change कर लेते हैं 19th हमारा growth and development ही रहने देते हैं इसको 20th कर लेते हैं इंडिया पाकिस्तान को this would be 21 this would be 22 and this would be 23 then अभी ठीक हो जाएगा इसको एक बड़ीश्री अच्छा तो एक आगे बढ़ा लीजे इसको एक बड़ा लिजे इसके बार लिखते हैं 25 लिखिये गाब इंडिया पाकिस्तान 25 इस इंडिया पाकिस्तान 26 इसके आगे बढ़ा लीजे इसको ऐसे कर लीजेगा 24 तक आप लोगों ने अल्री लिख रखा है इसके बड़ा लीजेगा ना हमसे थोड़ी सी मिस्टेक हुई है इसमें एक बड़ चेक कर लीजेगा अभी यह होना चाहिए यहाँ पर 24 तक बना हुए 25 26 27 28 आड कर लीजेगा उसमें नेबर हुट फॉर्स पॉलिशी की तहथ भी आप नेट सेक्यूरिटी प्रोइट यहाँ प्रोइट सकते हैं अगर जरूरत पड़े तो हम यहाँ भी सिक्यूरिटी भेज सकते हैं आप नेट सेक्यूरिटी प्रोइट अगर आप इसको थोड़ा सा ग्राफिकल दिखाना चाहें तो सबसे पहला हम जो चाहते हैं वो यह है भूटान नेपाल श्री लंकाहिन कहीं न कहीं हम कुछ ना कुछ प्रोजेक्ट जरूर कर रहे हैं हम लोग इसलिए ये करना चाहते हैं, because we want to have mutual benefits. हम चाहते हैं, stability रहे, prosperity रहे, mutual benefit रहे, और एक बढ़िया regional stability का, हम वाकई में इस एशिया में एक signal भेज सकें. India's engagement with these countries is based on consultative, non-reciprocal, and outcome-oriented approach. जिसका साफ-साफ मतलब है, कि अगर आपका infrastructure अच्छा होगा, connectivity अच्छी होगी, people to people connectivity अच्छी होगी, तो हमारा neighborhood अच्छा रहेगा. तो neighborhood first policy का, एक हमेशा दिमाग में आपके angle होना चाहिए, whenever we talk about Pakistan, Myanmar, Sri Lanka, Bhutan, Bangladesh, Nepal, कभी भी हम बात करेंएं, सब आपके दिमाग में तुरंट आजाना चाहिए, कैसे, आईए, कुछ चीज़े हैं, कुछ keywords लिख लेते हैं यहां से, let's write down some keywords, the keywords for neighborhood first policy, this neighborhood first policy talks about as net security provider, as net security provider, दूसरा अगर आप देखेंगे, we are active development partners, we are active development partners, active development partners, we want connectivity, we want connectivity, whether it be about your people to people connectivity, or it be about infrastructure, हम लोग इन चीज़ों पे, बहुत अच्छे से ध्यान देते हैं, और जिसके तहट अगर आप देखेंगे, जो result निकल के आएगा, वो आएगा stability, that brings about stability in the Asian, South Asian region, the stability concern, यह चीज़े आप करके बना सकते हैं, that all this is going to flow through, or flow to my stability in this region, आगे बढ़ते हैं, समझने की बात यह है, कि neighborhood first policy होने के बावजूद भी, हमें कुछ ना कुछ दिक्कर देखने को मिलती है, आज आप देखेंगे, तो एक बहुत बड़ी जो irritant बना हुआ है, neighborhood first policy में, वो है, चाइना का perpetual dragon की तरफ परेशान करना, चाइना's perpetual dragon heat, has given a problematic signal, to all the countries, and its relationship with India, भले आप बात करी पाकिस्तान की, आप बात कर सकते हैं, नेपाल की, आप बात कर सकते हैं, मैयानमार की, आप बात कर सकते हैं, श्री लंका की, हर ऐसी country, जो हमारे adjacent में हैं, बिल्कुल, चाइना का, कहीं न कहीं आप देखेंगे, हमेशा ही heat बना हुआ है, तो perpetual dragon heat of China, is troubling our neighborhood first policy, दूसरा, हमारे कहीं न कहीं, तुरंद परोस में, एक signal गया है, इंडिया always try to interfere, यह कहीं न कहीं गया है, हम करते नहीं है, पर इस signal गया है, तो big brother का, एक attitude था, that has actually gone into, some people mind there, for example, नेपाल हम से बड़ा परिशान रहता है, इस बात से, कि देखिए अर्थ को एक आया, उठके चल दिए, हम मदद करने गए थे, but due to certain issues, उनको लगने लगा, कि शायद हम देखिए उनके आर्थ को एक है, हम तुरण पहुंच गए, और हम अपना वावाई लूट रहे है, उनके यहाँ कोई अग election हो रहा है, तो हम रोड रुपवा दे रहे हैं, तुनको लगता है that we are trying to interfere, इसकी वज़े से neighborhood first policy में थोड़ा सा denting आया है, इंडिया's tilt towards the west, अब एक जगह तो हम ये बात करते हैं कि हमारा neighborhood first है, at the second instance ourselves, we are trying to rope in those countries of the west, that have taken these countries always as subservient, यहाँ पे subserviency बनाने के लिए western की सारी countries लगबग जिम्मेदार हैं, यहाँ कि सारी countries का इतिहास एक ही है, और west इसमें जिम्मेदार रहा है, और हम उसी की तरफ पूरा tilt कर रहे हैं, quard जैसे कि एक example है, quard के माध्यम से दिखता है कि इंडिया is tilting towards the west, तो था, कई बार हमारी domestic policies ऐसी होती है, जो आस-पास के लोगों को परिशान करते थी हैं, जैसे मान लीजे कभी हमने कोई census की बात कर ली, कभी हमने किसी हो सकता है, किसी एक group या किसी चीज की community की बात कर ली, तो हमारे domestic policies कई बार ऐसी हो जाती हैं, कि अगल बगल लोग परिशान हो जाते हैं, भले उश्री लंका की बात की जाए, भले नेपाल की बात की जाए, या फिर भले बांगलादेश की बात की जाए, तो लोग कई बार हमसे परिशान हो जाते हैं, तो neighborhood first policy में क्या-क्या irritants है, या क्या-क्या dent पढ़ रहे हैं, इसका ये गम साफ तरीके से चार पॉइंटर आंसर हो सकता है, ये चार चीज़ें आपके दिमाज में होनी चाहिए हमेशा, ये था पहला न्यूज आइटम, हाला कि पाकिस्तान की उपर से में कोई question नहीं बनने वाला है, पहली बात तो ये है, पाकिस्तान अब ज़्यादा इंटरेस्टेड लग रहा है हमसे बात करने में, क्योंकि उसकी economy बुरी तरह से तबाह हो चुकी है, गुसरी बात है, कि उसको लगता है कि भारत मदद कर सकता है, क्योंकि बाकी लोग अब मदद करने से थोड़ा कतरा रहे हैं, यूएस एड अपना बहुत कम कर चुका है, और इनको लगता है कि अब भारत शायद हमारी मदद कर सकेगा, पर भारत एक ही शर्त पे हमेशा मदद करने के लिए तयार हैगा, कि आप टेररिस्टों को बिलकुल करब करेंगे, आप टेरर फाइनसिंग में सयोग नहीं करेंगे, यह साफ तरीके से हमारा सिगनल लहने वाला है, अगले न्यूज आइटम की चलते हैं, इसका एक बहुत बड़ा हेडिंग बना हुआ था सुपर, यह थीम हमारा, आप इसको एक ही थीम में हम लिखेंगे, security issues and what has been India doing. इंडिया ने बार-बार UNSC में जा जाकर, कोशिश की है कि कुछ ऐसे आतकवादी हैं, कुछ ऐसे लोग हैं, जिनको आप एक सैंक्शन, जो कमिटी हैं, उसके तहद एक सैंक्शन लगा के रखें, so that these cannot be accessing to funds, these cannot be roaming around freely, and these must have to be maybe prosecuted, या कुछ न कुछ इनके उपर charge लगना चाहिए, तो sanctions लगना चाहिए इनके उपर, यह धरूरी बात थी, जब भी हम किसी नाम को लेके जाते थे, चाइना बीच में आ जाता था, कि नहीं नहीं नहीं, यह सर यह तो बड़ा हो सकता है, अच्छा इनसान हो, यह कोई भी ऐसी fundraising नहीं करता है, इनों का कोई terrorist financing से लेना देना नहीं है, भारत को यह evidence दिखा है, बार-बार चाइना आके रोक देता था, अब चाइना के अगर बात की जाए, तो UNSC के permanent fight में तो होती चुका है वो, और बार-बार कोशिश करता है कि चीज़ों को block कर दे, यहां पर एक मज़धार बात यह है, कि security issues के तहर जब हमने इसको पढ़ने की कोशिश की, I found that, हाँ demonetization, बिल्कु सही बात है, तो हमने इसको देखने कोशिश की, जैसे उसने withdraw किया, सारे लोग तो पक्ष में थे, कि ऐसे लोगों को आप साफ तरीके से, आप terrorist रुकोशित करिए, इसमें sanction लगाईए, चाइना बस अगेंस था, इसको समझने की बात है, आई यह थोड़ा समझा जाए इसको, वाइ नाव चाइना, इसको थोड़ा साफ समझने की कोशिश करेंगे, तो हम आपको बताना चाहते है, नमबर वान, चाइना इस ओल्रेड़ी ट्रबल्ड, चाइना खुद अभी ट्रबल्ड है, विट इट्स एकॉनमी, खुद ट्रबल्ड है विट इट्स एकॉनमी, क्योंकि एकॉनमी से ट्रबल्ड है, तो कई बार क्या होता है, ट्रेड वार्स होते हैं, कई बार आप देखेंगे कि इसको भी पैसा चाहिए होता है, कही न कहीं से तो चाहिए होगा, अगर यूएस और अदर कंट्रीज आ नॉट हापी विट इट, यूएस प्लस एउ, प्लस अदर कंट्रीज इफ आ नॉट हापी, यहां से ट्रेड गम होगा, इसलिए चाहिना ने सोचा कि अभी थोड़ा सा अपने आपको टोन डाउन करते हैं, लेट्स आवर एकॉनमी रिवाइब, इसलिए यह थोड़ा सा भी अपने साजी श्रच रहा है, दूसरा, चाइना ने देखा पाकिस्तान, खुद बिलकुल वरवादी के उस द्वार पे खड़ा हुआ है, अपने टेररिस्ट फाइनसिंग को बंद करवाओ, अपने टेररिस्ट जो आप वहाँ पे हर्बर किये उसको बंद करो, ताकि आप सबसे पहले तो FATF से निकाले जाओ, जो ग्रे लिस्ट में आप आचुके हो, उसमें से आपका नाम निकल जाए, प्लस कुछ आतंगवादियों को आप घोचित करवादो, कि दे आप अचुली टेररिस्ट, और पुट सम सैंक्शन सॉन देम, शो शम आक्शन, तो फंड लेने के लिए, जस्ट टू टेट सम फंड्स, पाकिस्टान भी बोला, यहाँ ठीक है, थूड़ा सैंक्शन सम लोग बरदास्ट कर लेते हैं, और इन दोनों के मन्ने दज़र देखा जाता है, हरत की तो हमेशा कोशिश रही है, कि ऐसे लोगों को हमेशा सैंक्शन लगाना चाहिए, और इनका नाम बार-बार हमने उठानी कोशिश की, तो एकॉनमी का आज का आप पर इवेश्पूरा देखेंगे, पहले हो सकता एकॉनमी का इतना बड़ा रोल नहीं था, पर आज वार से लेके, रिलेशन से लेके, सैंक्शन से लेके, हर चीज में एकॉनमी का रोल लेखने को मिलता है, अगर यह प्रशन का भी में से बनता है, हाउ माइट और हाउ पाउर्फूल माइट इस अप दाट एकॉनमी वर्किंग वर्किंग करते हैं विद एकॉनमी कैन प्रूब और कैन ट्राइटू अक्चुली हेल्प यू तू अच्छा पड़ सकता है, अगर से बना लो एकॉनमी है तो आप अपने प्रेशर से क्लाउट से किसी को भी आप ऐसी चीजों को करना है अगर सैंक्शल लगवाना है तो आप लगवा सकते हो, एकॉनमी का यहां पर एक माइट हमको देखने को मिलता है, हमें एक चीज यह भी समझना होगा, पाकिस्तान's कोलापसिंग एकॉनमी अलसो हेंड सिंस प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ दस नोट वान टो रिस्क इन्वाइटिंग आयर अप यूएस और कंट्रीज अगर आप इंटरनाशनल पटल पे अपने आपको बहुत अच्छा दिखाओगे, सर, हम तो देखिए, टेरिस्ट फैलनसिंग बंद कर रहे हैं, तो आपको फंड मिलेगा, नहीं तो नहीं मिलेगा, और हाल ही में, FATF ने, Financial Action Task Force, इसको हम लोग करेंगे, अच्छे से डिटेल में, Financial Action Task Force ने, पाकिस्तान को अपनी ग्रे लिस्ट में से हटा लिया है, ग्रे लिस्ट वो लिस्ट होती थी, जिसमें कंट्री इसको इसलिए रखा जाता था, कि वो शायद, टेरिस्ट फैलनसिंग में कुछ ना कुछ कम Action ले रही है, बहुत ज्यादा नहीं इस पे सोच रही है, और यहाँ पे अगर नहीं कुछ क्वेक्शन करें, तो उसको ग्रे लिस्ट में रखते थे, धीरे धीर उसको उठा के ब्लैक लिस्ट में कर देते थे, पर पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट निकाला गया, दिखाया गया, कि पाकिस्तान has been working now, has brought about some rules and regulations, कि terrorist financing कम हो जाए, यहाँ पे प्रश्ण और मनता है, कि भारत ने आखिर इंटरनाशनल पटल पे, टेरिरिजम के लिए क्या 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 है, security issues मेरा heading का, 2018 की बात है, इंडिया ने अपने एक demand को highlight किया, चो कि बड़ा important है, let's have a comprehensive convention on international terrorism, actually the problem is, terrorism is not defined, terrorism की बहुत सारे चेहरे हैं, पर उसको कभी define ने किया गया, एक common definition निकल के नहीं आती, इंडिया ने highlight किया, let's have a comprehensive convention on international terrorism, that includes all, comprehensive legal framework to counter terrorism, जैसे कि, आपको universal definition होना चाहिए, what does this terrorism mean for all the members, second, to ban all terror groups and shut down the terror camps, a very staunch action that we should have taken, third, prosecute all terrorists under special laws, and make cross-border terrorism, an extraditable offense worldwide, cross-border terrorism अगर कोई करता है, करके कहीं पे घटना भाग जाता है, तो उसको एक extraditable offense मानना चाहिए, हम extradite कर सकें उन लोगों को, और उनको prosecute कर सकें, this is what is India has been demanding since long, और 2008 थारा में हमने highlight किया, कि हमें comprehensive convention चाहिए, suppose if they ask you a question, now it means examination, has the time come for a comprehensive convention on international terrorism, please say yes, जब तक धेशों के पास, एक common definition नहीं होगा, एक common framework नहीं होगा, special laws नहीं होगे, how would they understand the today's face of terrorism, which is not only concentrated in one pocket, but is cross border, क्या लगता है, आपको चाहिना परिशान नहीं टर्रिशम से, क्या लगता है, आपको पाकिस्तान परिशान नहीं टर्रिशम से, सब परिशान है टर्रिशम को, तो बढ़ावा पाकिस्तान ने दिया, आज वही उसको खा रहा है, तो इन सब के पीछे, एक ही आंसर हो सकता है, let's have a comprehensive legal framework, comprehensive convention on terrorism, international terrorism, January 2021, at the 20th anniversary of UN Security Council Resolution 1373, India presented an 8-point action plan to deal with the scourge of terrorism, क्या थे आए ये देख रहे हैं, हमने simple सी बात की, हमने 8 steps दिये, 8 points दिये, the 8 pointers, summoning the political will to unhesitatingly combat terrorism, decrying the double standards, reform of the working methods of the committees dealing with sanctions, firmly discouraging exclusivist thinking that divides the world and harms social fabric, enlisting and delisting individuals and entities under UN sanctions, fully recognizing and addressing the link between terrorism and transnational organized tribes, combating terrorist financing and immediate attention to adequate funding to UN counter-terrorism bodies. ये 8 pointers भारत ने दिये 2021 में, अब हमेज़ समय आ चुका है, कि इन 8 pointers पर वर्क करना पड़ेगा, so that our terrorism scouch is just removed away. Political will चाहिए, double standard नहीं चाहिए, working methods of the committees, बढ़िया से आपको रखनी पड़ेंगी, discouraging exclusivist thinking that divides the world's, a world and a harm's social fabric, enlist करिये, delist करिये individual or entities को, fully recognizing that there is a link between terrorism and trans-national organized crime, terrorist financing को combat करिये और immediate attention लाइए, funding करना पड़ेगा, UN counter-terrorism bodies को funding करना पड़ेगा, ये 8 pointer के तहट, आप अपने exam में लिख सकते हैं, that India has been trying to do all such things that is going to benefit the world by tagging and making comprehensive convention on your terrorism, international terrorism, ये बहुत बढ़िया पॉइंट है, आपको मिल सकता है, security issues के लिए, भारत सिर्फ अपने ही नहीं, very good morning, भारत सिर्फ भारत में ही नहीं, परन्तु, अगर आप बाहर भी इसको देखें, या international world में भी देखें, पूरा global order में देखें, domestic steps अब आगे भी पढ़ेंगे, ये कुछ international thing दी, जो हम आपको देना चाहते थे, आगे बढ़ते हैं, आप सभी का स्वागत है, एक theme में, क्योंकि budget और taxation है, प्लीज नमबर पूराना वाला ले लिजेगा न, जो लिखा हुआ है, ये नमबर यहां गलत पड़ा हुआ है, जो अभी हम लोग ने mutually decide किया है, वो नमबर ले लिजेगा, budget और taxation, कोई भी budget और taxation वाली चीज आएगे, हम लोग यहीं लिखेंगे, एक word इसमें आ रहा है, आजकल बहुत आ रहा है, windfall tax, windfall tax क्या होता है, आई ये पहले देखते हैं, windfall taxes are designed to tax the profits, a company derives from an external, sometimes unprecedented event, for instance, energy price rise as a result of Russia-Ukraine conflict, हम अजने कोशिश करिएगा, हो सकता है, इसनी एक crisis की वज़य से, इसी चीज का दाम बढ़ा, जैसे ही इसका दाम बढ़ा, profit कमाने लगी company, profit बढ़ने लगा, जैसे ही ये profit बढ़ने लगा है, companies might earn lot of profits from it, अब these are the profits that have not come because of any action done by the company, company बस बैठी होई थी, रातो रात अमीर होई, कुछ भी नहीं किया, the firm, the company did not do anything differently, neither it invested more, neither it thought of an expansion, कुछ भी इसमें होने नहीं किया, इन्होंने बस बैठे रहे और अपने आप profit आ गया, ऐसे profit को, जो की एक external, unprecedented event के कारण होता है, government कहती है, ऐसा है, यह आपका महनत का पैसा नहीं है, this is a windfall, this is a windfall, that means, it is an unearned, unanticipated gain in the income, through no additional effort or expense, और government इसके उपर, एक tax लगाती है, एक tax लगाती है, जिसको कहा जाता है, कि एक यह populist measure है, populist measure मतलब, हम आप पे tax लगा के, कुछ पैसा कमाएंगे, ताकि इस पैसे को हम लोगों के लिए यूज़ कर सकें, यह होता है, आपका windfall taxation, on windfall profits that you have earned, जैसे oil market की बात करें, दाल की बात करें, जैसे वो product है, जिसमें कभी भी price shoot up हो जाता है, जैसे ही कहीं पे कोई war हो, कहीं कोई deficit हो, तो price shoot up होते ही, company ने कुछ भी नहीं किया, company ने profit कमाया, उन profit पे जब हम taxation लगाते हैं, we get our windfall tax, हालगी में एक news आई थी, कि center ने windfall tax अपना oil पे, export of diesel पे और ATF पे, जो आपका aviation का fuel होता है, उस पे थोड़ा कम कर दिया है, हमें ये सब नहीं पढ़ना है, पर हमें जो word देखना था, वो क्या है, windfall tax क्या होता है, I hope this is clear to all of you, ये अगर आएगा तो prelims में बस एक नाम-based question आएगा, और mains में आप इसको use कर सकते हैं, कि कैसे हम dynamically taxation लगा सकते हैं, आईए, आगे बढ़ते हैं, इंडिया-चाइना की theme हमने अलरड़ी लिख रख की है, उसी page को निकाल लिएगा, इंडिया-चाइना, पाच्वा नंबर हैं, इंडिया-चाइना आपके paper 2 के folder में होगा, उसको निकाली एक बार, एक हवाले से news आ रहे थी कि, इंडिया is planning buffers in proposed arunachal project to offset China threat, अखिर China threat क्या है देखने की कोशिश, भारत और चाइना के बीच में बहुत सारे विवाद हो सकते हैं, बहुत सारे रिष्टों को खराब करने के irritants हो सकते हैं, परन्तु एक नदी है, क्योंकि वाकई में strategically, geopolitically, environmentally, biodiversity wise is impacting our relationship, और उस नदी का नाम है ब्रह्मपुत्र नदी, चाइना अपने ब्रह्मपुत्रा वाले segment में, बहुत सारे dam अलेडी construct कर रहा है, और हाली में एक mega dam का concept चाइना ने दिया, जो हम आपको image के तुरू दिखाना चाहेंगे, आप देख सकते हैं, यह हमारा सुन्दर अरुनाचल प्रदेश है, ठीक सुन्दर अरुनाचल प्रदेश के उपर अगर आप देखेंगे, तो जो तिब्वत वाला part है, इसका unit स्टार्ट हजार मेगा वाट का या सिक्स्टी गीगा वाट का एक capacity का dam, सूपर डैम, मेगा डैम बनाने की बात कर रहा है, तो सुचने कोचिछ करिएगा आप, इस नदी में, क्योंकि ब्रहमपुत्रा हमारे यहां है, इनके यहां यारलूम सैंकों के नाम से जानी जाती है, इस आज अल्रेडी बीन अंडर सो मेनी ऑफ डैम्स और सो मच अफ डैम्स कंस्ट्रक्शन अल्रेडी हो चुका है, और जब आप साट गीगा वाट की बात करते हैं, अगर हम देखें, तो थोड़ा सा हमें डर लगता है, थोड़ा सा बात करते हैं इसके उपर, तो यहां पर हमने देखा, कि चाइना अपने डैम्स कंस्ट्रक्श कर रहा है, बिइंग अपर रिपारियन स्टेट, इस चंस्ट्रक्श्टिंग डैम्स, हमारे और चाइना के बीच में एक करार हुआ था, एन अगरिमेंट वस देर, कि आप हमसे सारा डैम्स का इनफॉर्मेशन शेयर करेंगे, विदाउट शेयरिंग, यू शुड नाट मेक एनी डैम्स, हमें सैटलाइट इमेजरी द्वारा पता चलता है, कि वो डैम्स मना रहा है, हमने कोशिश की, कि हम भी कुछ करें, हमने अपने अरुनाचा प्रदेश के अपर सियांग डिस्ट्रिक्ट में एक प्लान किया है, 11,000 मेगावाट प्रोजेक्ट, 11,000 मेगावाट प्रोजेक्ट जो कि कहा जाता है, मोर देन फाइफ टाइम्स असाइज और लाज़ेस तच प्रोजेक्ट इन इंडिया, हम साथ हजार तक तो नहीं जाएंगे, और उसमें बुद्धिमानी भी नहीं है, अब ही हम बताते हैं क्यों, 11,000 मेगावाट का प्रोजेक्ट हमने कोशिश की, कि हम वहाँ बनाएं, हमने एक प्रपोजल भेचा, अब 60,000 का जब वो मेगावाट का प्रोजेक्ट बनाएगा, तो इसका साफ मतलब है कि वो पानी को तो रोकेगा, आज तून आज इट स्टॉप्स अवाटर, पर यह पहला नहीं है, अगर हम आपको दिखाएं, इस पूरे नदी पे बहुत सारे है, कुछ और नाम हम आपको देना चाहेंगे, देखीगा, यह है डागू, जैक्सू, जैंग्मू, जियाच्चा, यह पहला नहीं चाहें, तो यहां पे अल्रीडी इतने डेम आप बना रहे हो, और यह बिल्कुल एक हमारे बॉर्डर की पास आके बना रहे हो, समझने की बात यह है, अगर थूड़ा सा आप हमको ध्यान दे हमाई तरफ, इतने बड़े-बड़े डैम बना के सबसे पहली बात है, आप एक unfavorable location में ऐसा कर रहे हो, और करिएगा, यह वो जोन है, यहां पे आपका boundary है, यह वो जोन है, जहां पे आपका active plate boundary है, आप पूरे northeast को अगर देखेंगे, तो हमारे zonation जो है, disaster वाले में, vulnerability to earthquakes, पाँचवें जोन में है हमारा northeast वाला पार्ट, तो अगर northeast के लिए हमने planning कर रखी थी, देखी थी, तो उसके उपर वाला भी उसी scenario में है, seismicity आप induce करा सकते हैं, इतना बड़ा डैम बना के, artificial seismicity आप induce करा देंगे, that can result in a total destruction, कि total destruction की तरफ आप लेके जा रहे हैं इसको, क्योंकि 3000 मेगावाट के डैम के लिए, you require millions and billions of Q-zix of water, दूसरा, you are actually trying to have a strategic implication on India, कैसे, artificial floods, you can create artificial floods at your own whims and fancies, तेकि एक दाइत की होता है, जब भी आप अपर riparian state में होंगे, मतलब आप बेसिन में उपर हैं, और कोई दूसरा देश या state अगर नीचे है, तो यह आपकी दिम्मेदारी है, कि आप ऐसी चीज़े ना करें, जिसे नीचे का पानी कम हो, जैसे, तीस्ता नदी की बात की जए, तो तीस्ता नदी, पांगलादेश के लिए भी important है, भारत के लिए भी important है, तो हमारी जिम्मेदारी यह है, कि हम पानी को इतना भी न रोख लें, कि वहाँ पानी बहुत कम पहुँचे, और उनको दिक्कत हो, या फिर हम पानी इतना होल्ड कर ले, और ऐसे सीजन में छोड़ दे पानी, जहां तबाही मस तक है, आप 60,000 मेगा वाट के एकर बात कर रहे हो, और आपने इतना बढ़ा का डैम बना लिया है, तो strategic implication सबसे बढ़ा है, कि we are fearing the artificial floods that you can create, not only the floods, the artificial rots that you can create, या artificial scarcity that you can create, जब इतना फानी hold कर लिया है चाहिदा ने, तो scarcity भी दिखा देगा, flood भी दिखा देगा, की ज़रा, इसके कारण यहाँ पे, there is a risk to whatever habitants are living there, whoever the people are living there, यहाँ पे एक बहुत बड़ा risk life का, फिर पीपल को ही नहीं, अगर बात किया जाए, तो flora और fauna को भी यहाँ पे एक बहुत बड़ा दिक्कत है, क्योंकि उस पूरे belt को आप देखिए, पूरे belt को अगर आप देखिए, ताजी रंगा, मानस, एक से एक वहाँ पे नैश्नल पार्क है, और हमारे कुछ ऐसे स्पीशीज है, जो वल्लेरेबल, इंडेंजर्ड और क्रिटिकल इंडेंजर्ड की स्पीशीज में आते हैं, वो भी वहीं पे रहते हैं, यू आर थ्रेटिनिंग आवर फ्लोरा एंड फॉना, बता दें, वो बेल्ट जो हमारा है, वो एक तरह से मेगा डाइवर्स, बायो डाइवर्सिटी होट्सपॉट रीजन है, अगर आपने उस बायो डाइवर्सिटी होट्सपॉट रीजन के ठीक उपर एक ऐसा डैम बनाया है, यू आर थ्रेटिनिंग माई बायो डाइवर्सिटी होट्सपॉट और मज़े की बात यह है, आपने गर पानी रोक दिया, तो वहाँ का जो लोकल, जितना एको सिस्टम में तबाह हो जाएगा, तिल्ट आपका बंद हो जाएगा ना, इसका मतलब है नीचे एगरी कल्चर के लिए जो मिट्टी चाहिए वो खतब, सिल्ट उपर ही जमा हो जाएगा, पानी बहेगा, सिल्ट बिल नॉट कम नौ, सैंड बिल नॉट कम, इस विड़ नॉट कम रिन्यू कैसे होगी, आज आप भांगर और खादर की बात करते हैं, भांगर खादर जब हम गंगा के तटपे देखते हैं, हमें पता चलता है, खादर बार बार रिन्यू होता रहता है, भांगर ओल्ड खादर रूबियम है, खादर रिन्यूवर रूबियम है, और हम कोशिश करते उसमें अग्रिकल्चर करने का, आपने अगर पानी रोग दिया, टोईल रोग दी, तो काम करते हैं, आप तब पानी का फ्लॉड ले आओंगे दूसरा मॉन्सून इतना भेंकर होता ही है कि आपके फ्लॉड आही रहें दो फ्लॉड है वहाँ डॉल फ्लॉड असेट बाइश परमीन जी यह असाम फ्लॉड इस प्रॉब्लम यह बहुत बड़ा रिस्क है आपके लिए मारे लिए इसके लिए सिंपल सी बात है कि चाइना आप समझ जाओ ऐसा काम मत करो इसलिए हमने सोचा है कि हम बफर बना ले हमने सोचा है इक बफर बना ले ना इस दिस नॉट गों तो बी आज एनीवेर और आपको पता हुए इंडिया चाहिनक बीच हो ब्रह्मपुत्र का भी एक इशू है जो अभी हमने डिसकस किया हलाकि हमारे एक बात की कि हमने एक बफर स्टोरेज अगर हम बना ले और नाइन बिलियन क्यूबिक मीटर्स और अब नाइन बिलियन टन्स ओ वाटर दूरिंग चेम्या यूंग्डूं ग्लेशियर से जो की कैलाश रेंज में है नियर मान सरुवर लेग आपको नीचे कमेंट करके बताना है कि ब्रह्मपुत्रा नदी जहां से निकलती है उसी के आस पास एक दूसरी नदी निकलती है जो वेस्ट की तरफ जाती है आपकी चेम्या यूं किल है या कौन सा ऐसा पॉइंट है जहां पे सिंटाक्सिकल बेंड होता है इस नदी का और गौर्ज बनाते हुए अंदर की तरफ मुड़ जाती है यहां पे ऐसा क्यों है यह आप बताईएगा अकांग्शा जी ने इंदस थोड़ा सा नौर्थ वेस्ट में जाएगी हमारा वेस्ट की तरफ बात था जाने का फिर से देख लीजेगा वेस्ट की तरफ जो जाती है नीचे जवाब देख लीजेगा बाद में और यहां पे कौन सा ऐसा पीक है जिसके कारण सिंटैक्सिकल बेंड देखने को मिलता है अकांग्शा जी ने नमचा परवा बोला है बिल्क कि अग्ड़ों सब्सक्रास इस और सब्सक् initially ज्यूला प्रीवर्थ लोकेशण सब्सक्राइब दाख दीजिस को इसमें संहीं अएपने हाथ से प्रिज बना लिजिएगा कि पुछ ट्रिबूसरी कामेंग मानस यह आपकी राइट बनुट्रीज है राइट बंक इतर बूटेरीज डिभाउंग सुबांसरी कामेंग मानस खींगे यह बनाएगा अपने हाथ से ताकि आपको चीज़ा आगे तक याथ है अच्छा राइट बैंक के याप बात करेंगे राइट बैंक के अगर आप बात करेंगे अच्छा मानस के बाद भी इतल जीज़ेगा मानस संकोश रैडक जल्डहा का तीस्ता यह सब आपकी अगे बढ़ते हैं अगला मुद्दा है कोई बात नहीं आप सिंपल सा अपना सिक्योरिटी इशू अलड़ टॉपिक अभी आपने रखा था फिर से उठा लीजे ड्रक सिंडिकेट और ड्रक मेनिस्थ भारत में नया नहीं है ड्रक सिंडिकेट बहुत सारे बस्ट भी किया जाते हैं और ड्रक का एक बहुत बुरा व्यापार क्रॉस बॉर्टर से हमारे पास हो रहा है सिक्यूरिटी इशू के तहित हमें इसको पढ़ना चाहिए आईए इंडिया की लोकेशन अगर देखी जाये इस सैंडविस्ट बिट्वीन तू लारजेस ओपीयम प्रोडूसिंग रीजनस ऑफ दे वर्ल्ड एक तरफ है golden triangle और एक तरफ है golden crescent golden triangle और golden crescent को यूज किया जाता है opium producing region के नाम के तौर पे golden triangle की बात की जाए Thailand, Myanmar, Vietnam, Laos जो कि एस्ट में है और golden crescent की बात की जाए पाकिस्तान, अफगानिस्तान आपका एक तरफ आपको दिख जाएगा यह है golden crescent वाला पार्ट जो की भारत की just west में है और एक पूरा अगर आप देखेंगे तो south east में यह पूरा golden triangle वाला बना हुआ है Myanmar, Thailand, Laos और Vietnam golden triangle और चुकी आप देखेंगे की यहाँ पे ही अगर आप देखें चुकी border पे है इस वज़े से क्या problem है कि यहाँ पे drug trafficking drug trafficking is done so easily maybe in the name of the porous border अब border को demarket हमने तो कर रखा है पर fencing वाला अगर पार देखेंगे तो it is such a porosity there because of terrain, rivers, mountains ऐसी चीज़े हैं कि आप fencing नहीं कर पाएंगे पुरी तरह किसे उन चीज़ों का लाग उठाते हुए drug trafficking की जाती है यह drug trafficking कहीं न कहीं एक बहुत बड़ा मुद्दा बनती है terrorist financing बहुत बड़ा मुद्दा बनती है यह drugs अपने यहाँ से बना के हमें बेचते हैं देखिए क्या महौल चल ला है बोल्टन क्रेसेंट से ड्रग आता है भारत में इंडिया में और इंडिया जब ड्रग यहाँ पे trafficking इतनु भेजा जा रहा है तो यहाँ से कुछ पैसा गया यहाँ पे अब यह पैसा यह लोग यूज़ करते हैं तो प्रमोट टेररिसम इन ही चीज़ों को रोकने के लिए अगर आपको टेररिसम पे वार करना है तो आपको ड्रग ट्राफिकिंग पे भी वार करना पड़ेगा तो हर चीज़ कही न कहीं आके जुड़ जाती है अगर आपका वार ट्राफिकिंग पे है तो आपका war terrorism पे भी है similarly यहाँ पे भी देखेंगे आप यह जो तीन countries या चार countries या ट्राइंगल में Vietnam, Laos, Thailand और Myanmar यहाँ पे आप देखेंगे यह लोग भी अगर drug अगर ऐसा उगा रहें और कहीं न कहीं से trafficking करने कोशिश कर रहें तो हो सकता है यहाँ पे भी कुछ ऐसी activities जैसे मयानमार में देखने को मिलती है कि वहाँ पे भी आपका बढ़खावा मिल सकता है मुंद्रा पोर्ट से भी बिल्कुल मतलब यह सभी जिम्मेदार है ना हमारा ऐसा location है Golden Crescent West में है याद रखिएगा इसका पूरा का अगर पूरा हम एक अनालिसिस करना चाहे तो भारत की डेमोग्रस भी अगर आप देखें इस समय अगर डेमोग्रफी आप अगर देखें अनिंप्लॉइमेंट ये दो चीजों को अगर आप थोड़ा सा मिला दें तो आप समझ सकते हैं कि आखिर परिशानी क्या बन सकती है इंडिया is said to be one of the world's single largest opiate markets in terms of users this is because the intensification of trafficking in opiates originating in Afghanistan समझेगा according to world drug report of 2022 इंडिया has the fourth largest quantity of opium seized in 2020 at 5.2 tons and the third highest amount of morphine was also seized in the same year at 0.7 tons अगर आप Central America को देखेंगे इस map में आप देख सकते थे ये वाला पार्ट भी जो पूरा है मेक्सिको पूरा लगभग हम इस को लेना चाहेंगे ये पूरा पार्ट तो ड्रग के लिए जाना जाता है बहुत सारी मुवीज भी इस पर आप देख सकते हैं ड्रग के लिए बनी हूँ यह सिंडिकेट्स ने हैं यहाँ पर और यह पूरे इसकी ववस्था को खराब कर रखा इस पूरे पार्ट ने हम ऐसी चीज़ भारत में नहीं होने दे सकते इंडिया पे जब कहा गया फोर्ट दार्जिस कॉंटिटी अप ओपियम सीज्ड है इसका मतलब है कही न कहीं से वह ट् सुचिएगा रख ट्राफिकिंग के लिए डार्क नेट गुद मॉर्निंग गुद मॉर्निंग तार्क नेट रफर्स टुद इडिन इंटरनेट प्लाटफॉर्म यूज पर नार्कोटिक से एक्षेंग पॉर्णोग्राफिक कंटें अधर इलिगल अक्तिविटीज बाइश इसको ये एक प्रॉक्सी सॉफ्ट्वेर टाइप का होता है अब इसमें बात निकल के आती है आज अगर आप टेक्नॉलोजी की बात करें तो टेक्नॉलोजी इस तिर्फ अच्छा करने में नहीं लगी है इसको यूज़ किया जा रहा है ड्रग सेल में भी टेक्नॉलोजी साइड़ इफेक्ट ये भी है इसको कुछ लोग यूज़क्त करते हैं ड्रग सेल में ड्रग ट्राफिकिंग में एंड-to-end पूरा encryption रहता है इसको कोई crack नहीं कर पाता है पैसा भी चला जाता है कोई crack नहीं कर पाता है तो डार्क net एक ऐसा hidden internet platform है जिसको decipher नहीं किया जा पा रहा है हाल ही में एक साल पहले की बात है कि डार्क नेट में से भी किसी लोगों को सिंडिकेट को पकड़ा गया था लोग लगे हुए टेक्नोलोजी में दोनों तरफ का ही चलना है रुजान बट आज आप समझ सकते कि टेक्नोलोजी बूरी चीजों को करने में भी आगे हो सकती है इसमें वर्ड यूज हुआ है नार्को सबस्टेंस अग्ट आप नाइटी फाइट क्या कर रहा है भारत के पास अपनी एक एजनस्टी है नार्कोटिक्स ट्रॉक्स अप्सटेंस अग्ट आप 1885 कि प्रस्ट पर कैसे आएगा वाट इस इंडिया दूइंग तु स्टॉप अभी और भी से पॉइंट्स होंगे पर आज के लिए क्योंकि Ministry of Home Affairs के अंदर वर्क करती है नाशनल पॉलिशी और नार्कोटिक्स ट्रॉक्स सब्स्टेंस इस बेस्ट आर्टिकल 47 और इंडियन क्या लगता है आपको आर्टिकल 47 आखिर कहां पर है क्या लगता है क्या यह फंडमेंटल ड्यूटी डी-पी-एस-पी वाह यह हमारा एक डी-पी-एस-पी है तो आप देख सकते हैं मेरे ड्रग का या कंजंप्शन का फॉर ओल सच प्रोहिबिशन और कंजंप्शन एक्सेक्टर एक्सेक्टर इंटॉक्सिकेंट ड्रॉक्स का दिक्र हमारे डी-पी-एस-पी में भी है यह पॉइंट भी नोट होना चाहिए दूस और साइक्ट्रोपिक सब्स्टेंस आक्ट निटीफाइफ में इनएट किया गया था जो कि प्रवाइट प्रॉइटी के भी हां बन सकते हैं में से लिए याद रखिएगा कि हमारे समिधान खुद लिखा आटिकल 47 में कि ड्रक्स का प्रोहिबिशन होना चाहिए और नार्को न्यू प्रपोज़ पर माइग्रेंड अवाटिंग ओमारा थीम है इलेक्शन सिर्फ इलेक्शन शिर्फ कि शिए शहें को नासे Awards सो का यिस निश। किया जा रहा है तो चीज़ने हम आपको बताने हैं I would like to give you a fact here as per 2011 census 2021 तो अभी नहीं आया है 2011 census के हवाले से कर देखा जाए there are nearly 45.36 crore migrants in India both intra and interstate point to be noted and they amount to 37 percent of the country's population 2011 की बात है 2021 में यह number कहां होगा हमें नहीं पता पर इफ यू ask me I would say 50 percent of the country's population is on move I would say not less than 50 percent country is on move they are migrating to some places because percent demography ऐसी है आपके पास adult है जिनके पास छमता है move करने की तो अगर 50 percent से ज्यादा this is my submission 2011 census को ही आपको याद रतना है कि 37 percent of the country's population is migrant क्योंकि इंटर और इंटर स्टेट है वह सारे reasons हो सकते है marriage है जॉब है natural disaster है anything could happen और यह कितना है 37 percent as per 2011 census if you ask me 2021-22 अगर हम देखें 50 percent minimum अब इसका मतलब है कि जो registered voters थे यह तो मुख कर गे and they cannot contribute to the democracy now suppose if I am from suppose imagine Varanasi if I move to Delhi I cannot vote I will have to come back to Varanasi then only I can vote because I can vote at one place only I'll have to come back to Varanasi to vote but maybe that's not feasible for me to move every time the problem is how to maybe take in the votes of this around supposedly 40 to 50 percent of the people to election commission said that we are developing a prototype for multi constituency remote electronic voting machine that can handle multiple constituencies from a single remote polling booth मतलब एक remote electronic voting machine का जिक्र आ रहा है जो multiple constituency को भी hold कर सकता है मतलब आप एक EVM के सामने जब खड़े होंगे तो आपको पता चलेगा कि अच्छा आप तो यहां के है तो इसलिए इन्हों के लिए क्या कर सकते एक बहुत बड़ा रिस्क बना हुआ था इस आप प्रचाइब मतलब आप किसी को अच्छाइब ओते लिए रिस्टे को अच्छाइब तो देते हैं पर आप उनको मॉका भी नहीं दे रहे वोट करने का नहीं आप नहीं अच्छाइब कर नहीं पोलिए भी if they wish to vote are unable to travel to vote. This means that there's a large chunk of the population, I would say in the category of 40 to 50%, that is denied its franchisee value, franchisee, right? This goes against the EC's no voter left behind goal. और इसके तहर बहुत कोशिश की जा रही है कि अच्छी चीज़े निकल के आएं. Election Commission की committee बनी थी, उन्होंने बोला कि हम देखना चाहते हैं domestic migrants को कैसे हम करें? बहुत सारे options आये थे. उन्होंने बोला कि ये काम करते हैं, internet voting करा लेते हैं, proxy voting करा लेते हैं, early voting करा लेते हैं, postal ballot करा लेते हैं, पर इन सब में एक मुद्दा निकल के आ रहा था कि क्या आप इसमें secrecy रख पाएंगे? क्या आप proxy के कारण उस vote का sanctity रख पाएंगे? आपको क्या पता उसी ने किया है? issues of accessibility of our unlettered voters, क्योंकि नहीं इतना पढ़ सकते हैं, internet पे नहीं आ सकते हैं, या फिर आप इन चीज़ों को क्या security wise देख सकते हैं? इन सब में, remote electronic voting machine का idea, अभी तक सबसे बहतर समझ में आता है. पे भी होंगे, आपका एक constituency wide भी electoral role बनेगा, जो RVM में आप मदद कर सकते हैं, या RVM उसी के हिसाब से बदद आपकी कर सकता है. पतलब RVM function करेगा, आपके जो भी electoral role, constituency wide बनेगा, उसके लिए भी RVM आप तयार हैगा, ताकि duplicate voting ना हो सके, और voters remotely भी अपना vote दे सकें. चली, आज के लिए बस इतना ही है, पर हम चाहेंगे कि electoral reforms को एक जगल लिखा जाए, और इसमें बहुत सारी चीज़ें आपके सामने निकल के आएंगी, जब हम लोग बात करेंगे electoral reforms की. आज के लिए बस इतना ही उमीद है आपके पसंद आया होगा, इस वास चंद्रमॉली इन फ्रंट आफ यू, स्टाइनिंग ओफ फॉर दे इस टेलिग्राम चैनल से आप जूड़ सकते हैं, और इस टेलिग्राम ग्रूप से भी आप जूड़ सकते हैं, expedition batch हमारा कल से मतलब 19 तारीक से चालू हो रहा है, लाब ले लिए ज़रूर, CMC court पर आपको बहुत लाब मिल जागा है, और आपको बता दें कि इस expedition batch के तारीक टॉप एजुकेटर्स हम लोग कोशिश कर रहे हैं, आपको बेस्ट कंटेंट देने का, आपको पूरा पैसे एक बार में नहीं देना होता है, आप EMI भी दे सकते हैं, प्रिके समय उता है जी कि बात सब माल लीजेगा, उन्होंने बोला है, सब लोग लाइक करिए, लाइक नहीं करते हैं आपनों, चेर नहीं करते हैं आपनों, आपको टेस्रीज भी अगर लेनी हो, तो हमारे पास 90, 99, 55 प्लस टेस्ट है, आप CMC को यूज करके वो भी ले सकते हैं, लास्ट मैल प्रोग्राम है, जो लोग दे रहें, इस पार का इंटरव्यू उनके लिए है, कोशिश करिएगा, उनको बोली का एक बड़ जरूर संपर्क कर लेंगे, ताकि हम उनका ड्याफ हम लोग पढ़ सकें, और अब तो आप लाइन भी आप से बाते हो सकती हैं, तो कोशिश करिएगा, अगर कभी आपके फ्रेंट्स, रिलेटिव्स, कभी भी आप लाइन डेली में रहें, तो ज़रूर बताईएगे, थेंग्यूस तो मच एवरिवन, टेक केड़ जयेंग, और निरंतरता ही, सफलता की कुझी है, जो निरंतर है, वही सफलयाबस निरंतर है, यह सफलता कोदार के कदमों को चुमे, बहुत-बहुत धन्यवाद आप से भी करते हैं, तो मस्टेक केड़ जयेंग, बबाबाए व पर वोलन क्लिवाद बीता ही, बादे हैं